नमस्कार दोस्तों, TanishiKitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ आलू गोभी मसाले की सब्जी, जिसे बनाना तो आसान है ही और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरे वीडियो के नीचे लाइक बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Aloo gobi masala बनाने के लिए मैंने गोभी को बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिए हैं और चार आलू को मैंने ऐसे टुकड़ों में कट कर लिया है। और मैंने ये एक गोभी ली है जिसे मैंने बड़े बड़े पीसेस में कट किए हैं। मसाले में मैंने काली मिर्च लिया है, छोटी इलायची लिया है, बड़ी इलायची लिया है, दालचीनी लिया है, जीरा लिया है, लौंग लिया है और जावित्री लिया है। और मैंने चार बड़े साइज़ के प्याज काटे हैं बारीक बारीक और लहसुन की एक गांठ को छील लिया है मैंने। तो अब एक कढ़ाई में तेल डालूँगी थोड़ा सा। तो ये तेल गर्म जैसे ही होगा हम गोभी को डाल के इसमें हम अच्छे से भून लेंगे। तो ये तेल जैसे छटकने लगता है आप इसे ढक दीजिए। फिर धीरे धीरे आप पूरी गोभी को इसमें डालिए, जिससे तेल आपके ऊपर नहीं छटकेगा। और इसके बाद हम इसे तेज़ आंच पे अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, तो बहुत ही अच्छे से हम इसे भूनेंगे। तो जब तक हमारा गोभी भून रहा है हम एक पेस्ट बना लेते हैं मसाले का। तो मिक्सी जार में एक टमाटर काटेंगे, टमाटर काट के डालेंगे मिक्सी जार में। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी सब्जी बनने वाली है आलू गोभी की। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। तो एक टमाटर को मिक्सी जार में काट लेंगे, थोड़ा सा प्याज लेंगे, अदरक डाला मैंने इसमें, लहसुन की कलियां मैंने एक छील के जो रखी थी वो डालेंगे। मैंने एक गांठ की लहसुन छीला हुआ है और थोड़ा सा प्याज मैं पीसूंगी इसके साथ। ये देखिए, अब जो मसाले हमने खड़े मसाले लिए थे वो सब इसमें डालकर हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे। चलिए पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। उधर हम गोभी को देख लेते हैं। गोभी ये देखिए धीरे धीरे हमारा गोभी भुन चुका है, लाल हो रहा है। तो थोड़ी देर इसे अभी हम और भुनेंगे। तो ये देखिए गोभी हमारा भुन चुका है, इसे अब हम बाहर निकाल लेंगे, एक प्लेट में निकाल लेंगे इसे। अब उसी कढ़ाई में जितना तेल बचा है उसमें हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए आलू भी अच्छे से हम थोड़ा सा लाल कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे इसमें। ये देखिए आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे भी हम उसी प्लेट में, गोभी वाले प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा और तेल डालेंगे।
इसमें तेज़ पत्ता डालेंगे, दो तेज़ पत्ता मैंने डाला, तीन हरी मिर्च डाला मैंने टुकड़ों में तोड़कर, जीरा डाला मैंने थोड़ा सा तड़के के लिए। अब जीरा जब चटकने लगेगा, हमने प्याज जो काट के बारीक रखे थे वो डाल देंगे और प्याज को अच्छे से भून लेंगे हम। तो ये देखिए प्याज हमारा धीरे धीरे भून रहा है। प्याज को जल्दी भूनने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था, तो जिससे हमारा प्याज जल्दी भून चुका है। तो प्याज हमारा लाल हो चुका है। इसमें हमने जो पेस्ट बनाए थे मसालों के, टमाटर के, प्याज के, लहसुन के, उसे मैं डाल के अच्छे से भून लूँगी प्याज के साथ इसे। ये देखिए अच्छे से भून लेंगे हम मसाले को। अब इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच ले डालेंगे कि हरी मिर्च हमने पहले ही डाला था तो ज़्यादा तीखी हो जाएगी। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है सब्ज़ी तो आप मिर्च डाल सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा और गरम मसाला पाउडर डाला, नमक डाला। अब इसे मैं मिक्स कर लूँगी अच्छे से और इसे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से भून रहे हैं। इसमें मैंने एक टमाटर को बारीक काट के रखा था, वो डाल दूँगी और इसे मैं अच्छे से भून लूँगी मसालों को। तो आंच को धीमा करके दो मिनट के लिए ढक देना है, जिससे मसाले हमारे अच्छे से भुन जाए। तो मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। इसमें अब हमने जो गोभी और आलू को भून के रखा था उसे मैंने डाल दिया है। अब इसे भी मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से हमारा मसालों के साथ आलू और गोभी भून चुका है। इसमें आप अपने अकॉर्डिंग ग्रेवी बना सकते हैं। आपको ज़्यादा ग्रेवी रखनी है, कम रखनी है या बिल्कुल बिना ग्रेवी के बनानी है तो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला, इसे पाँच मिनट के लिए ढक दिया धीमी आंच पे। तो ये देखिए पाँच मिनट बाद हमारी सब्ज़ी लगभग बन चुकी है। तो इसमें मैंने धनिया धनिया पत्ती काट के रखा था, उसे मैं इसके ऊपर डालूँगी। तो बहुत ही टेस्टी रेसिपी है दोस्तों, आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अब धनिया डालते ही हम सब्जी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। चेक कर लेंगे कि आलू हमारा हो गया है कि नहीं, गोभी हो गई है कि नहीं। तो दोस्तों हमारी सब्जी रेडी हो गई। तो इसे आप गो चपाती के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। तो वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।